नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobilenews 24 और मैं हूं नीरज कुमार और वक्त हो चुका है दिन भर के बड़ी खबरों की। ईरान ने ऐलान किया है कि वह अपना यूरेनियम भंडार बढ़ाएगा, जिससे विशेषज्ञों का मानना है कि ऐसा करके वो 2015 में वैश्विक शक्ति के साथ हुए समझौतों की शर्तों के उल्लंघन करने की तैयारी में है। आपको बता दें कि इन्हीं सबको लेकर अमेरिका ने ईरान पर प्रतिबंध लगाया हुआ है, जिसके बाद दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने रविवार को कहा है कि शरणार्थी हिरासत केंद्रों के दरवाजे अब पत्रकारों के निरीक्षण के लिए भी खुलेंगे। गौरतलब है कि इन केंद्रों में क्षमता से अधिक लोगों को रखने और इनकी खराब रखरखाव की स्थिति के लिए ट्रंप की लगातार आलोचना हो रही है। कर्नाटक में मची सियासी हलचल को लेकर आज लोकसभा में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि भाजपा के एक सांसद हमारे विधायकों को चार्टर्ड प्लेन से लेकर गए। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि कर्नाटक की कांग्रेस जेडीएस गठबंधन सरकार को गिराने के लिए दल बदल कराने की कोशिश की जा रही है। वहीं इस पर लोकसभा में प्रतिक्रिया देते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि कर्नाटक में जो कुछ हो रहा है उसमें हमारी पार्टी का कोई लेना देना नहीं है और हमारी पार्टी कभी भी खरीद फरोख्त में विश्वास नहीं रखती। भारतीय वायुसेना लंबे समय से लंबित पड़े 1.5 लाख करोड़ रुपए की कीमत वाले दो मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट को अंतिम रूप देने जा रही है। आपको बता दें कि 56 मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट वाला टाटा एयरबस कंसोर्टियम वाला प्रोजेक्ट भी इस साल पूरा हो जाएगा। इसरो 15 जुलाई को चंद्रयान 2 लॉन्च करने जा रहा है, जिस पर पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई है। इससे ठीक एक हफ्ते पहले इसरो ने अपनी वेबसाइट पर चंद्रयान की तस्वीरें जारी की थी। आपको बता दें कि लगभग 1000 करोड़ रुपए की लागत वाले इस मिशन को GSLV MK3 rocket से लॉन्च किया जाएगा। मायानगरी मुंबई में भारी बारिश के कारण लोगों के जनजीवन अस्त व्यस्त हो गए हैं और यहां पर लोगों को बारिश के बाद अब जलभराव की समस्या और ट्रैफिक जाम की समस्या का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने अगले 2 दिन भी शहर में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की है। सुप्रीम कोर्ट ने हिंदी फिल्म आर्टिकल 15 को चुनौती देने वाली ब्राह्मण समाज ऑफ इंडिया की याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। कोर्ट ने याचिकाकर्ता से फिल्म को लेकर अपना ऐतराज उचित प्लेटफॉर्म पर रखने को कहा है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आज राज्यसभा की सदस्यता की शपथ ली। जयशंकर पिछले सप्ताह गुजरात से राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए थे। आपको बता दें कि सदन की बैठक शुरू होने के बाद आज उन्हें राज्यसभा की सदस्यता के लिए शपथ दिलाई गई।
उत्तराखंड में मौसम विभाग द्वारा मौसम को लेकर जताई गई संभावनाओं के बाद उत्तराखंड की राजधानी देहरादून समेत राज्य के कई जिलों में बारिश हुई। वहीं मसूरी में सुबह भारी बारिश से जहां पर्यटकों को परेशानी का सामना करना पड़ा, वहीं बारिश के कारण लोगों को ठंड भी महसूस हो रहा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने लोकसभा अध्यक्ष को सदन में विपक्ष का नेता नियुक्त करने का निर्देश देने की मांग संबंधी एक याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। इस मामले में उच्च न्यायालय ने कहा कि विपक्ष का नेता नियुक्त करने की कोई संवैधानिक जरूरत नहीं है, इसलिए उसे ऐसी नियुक्ति के लिए कोई नीति बनाने का निर्देश देने का कोई कारण नजर नहीं आता। बिहार विधानसभा के मानसून सत्र की कार्रवाई आज 2 दिनों के अवकाश के बाद दोबारा शुरू हुई, जहां प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव ने विधानसभा में विधानसभा अध्यक्ष से मुलाकात की। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के बाद तेजस्वी यादव आज पहली बार विधानसभा में देखे गए। पंजाब के कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू ने अपना विभाग बदले जाने के एक महीने बाद भी कार्यभार नहीं संभाला है और ऐसे में कार्रवाई के बदले कांग्रेस नेतृत्व सुनवाई में जुट गई है। वहीं पंजाब की कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार भी अब इस मामले में बचाव की मुद्रा में दिख रही है। मध्य प्रदेश के इंदौर में लोकायुक्त पुलिस ने मध्य प्रदेश खाद्य आपूर्ति निगम इंदौर के तत्कालीन प्रबंधक सलमान हैदर के 4 ठिकानों पर कार्रवाई की है। आपको बता दें कि हैदर वर्तमान में कटनी में पदस्थ हैं। उनके पास आय से अधिक संपत्ति होने की शिकायत मिली थी, जिसके बाद उन पर कार्रवाई की गई है। फ्लैग फाउंडेशन ऑफ इंडिया ने राजस्थान में 5वां और देश की विभिन्न सैन्य संस्थाओं में 27वां सबसे ऊंचा ध्वज लगाया है। आपको बता दें कि जैसलमेर से 12 किलोमीटर दूर स्थित सेना के म्यूजियम में पहली बार 108 फीट गगनचुंबी पोल पर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराया गया है। गो एयर द्वारा रविवार को कहा गया था कि वह 7 नए अंतर्राष्ट्रीय मार्गों पर आगामी 19 जुलाई से संचालन शुरू करेगी, जिसमें कुवैत, दुबई और बैंकॉक जैसे नए गंतव्य शामिल हैं। इसके साथ ही गो एयर ने एक और बयान में कहा है कि मुंबई और राजधानी दिल्ली दोनों स्थानों से अबू धाबी और बैंकॉक के लिए भी उड़ान सेवा शुरू करेंगे। Xiaomi आगामी 17 जुलाई को Redmi K20 और Redmi K20 Pro को भारत में लॉन्च करने जा रहा है। दरअसल इस फोन का लोग भारत में बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आपको बता दें कि 15 जुलाई 2019 को Xiaomi के भारत में 5 साल पूरे होने जा रहे हैं, जिसके बाद Xiaomi का यह प्रोडक्ट लॉन्च होना बड़ी बात है। रोजाना 2 से अधिक कप कॉफ़ी पीना स्वास्थ्य के लिए सही नहीं होता है, लेकिन एक रिसर्च में कहा गया है कि डीकैफिनेट कॉफ़ी आप जितना चाहें पी सकते हैं, क्योंकि इसमें कैफीन काफ़ी कम होता है और इसके पीने से कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि कई रोगों में फायदा भी करता है।
अमेरिका की महिला फुटबॉल टीम ने फीफा महिला वर्ल्ड कप 2019 में अपने शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए रविवार को नीदरलैंड को 2-0 से शिकस्त देकर लगातार दूसरी बार फीफा विश्व कप का खिताब अपने नाम कर लिया है। आपको बता दें कि कुल मिलाकर अमेरिका ने चौथी बार विश्व कप खिताब जीता है। बाहुबली फेम प्रभास और बॉलीवुड एक्ट्रेस श्रद्धा कपूर की आने वाली फिल्म साहो का गाना साइको सैया रिलीज कर दिया गया है, जिसे ध्वनि भानुशाली ने गाया है और यह अपकमिंग मूवी साहो का पहला गाना है। आपको बता दें कि यह मूवी 15 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। दंगल गर्ल जायरा वसीम इन दिनों सुर्खियों में छाई हुई है। जहां पिछले दिनों उसने फिल्म को अलविदा कह दिया, वहीं अब खबर आ रही है कि वो आने वाले बिग बॉस शो में शामिल हो सकती है। लेकिन अब इन सभी रिपोर्ट्स पर पानी फिर गया है, क्योंकि खबर है कि जायरा ने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया है और बताया जा रहा है कि बिग बॉस 13 के लिए जायरा वसीम को अप्रोच किया गया था। इसके लिए उन्हें 1.2 करोड़ रुपए का ऑफर भी किए गए थे, लेकिन जायरा ने इस ऑफर को ठुकरा दिया।
कर्नाटक में जारी सियासी घमासान को लेकर भाजपा ने रविवार को कांग्रेस और जेडीएस दोनों पर निशाना साधा। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने दावा किया कि कांग्रेस नेता और पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया व मौजूदा मुख्यमंत्री एचडी कुमारस्वामी के बीच सत्ता संघर्ष के चलते राज्य में राजनीतिक उथल पुथल पैदा हुआ है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज आरबीआई के केंद्रीय निदेशक मंडल को संबोधित करने जा रही हैं। यह बजट के बाद होने वाली परंपरागत बैठक है। आपको बता दें कि इसमें वह बजट में राजकोषीय घाटे को कम करने के लिए उठाए गए कदमों सहित बजट के अन्य प्रमुख बिंदुओं को रेखांकित करेंगी। खबर है कि भारतीय बाजार में पारदर्शी दूध और पारदर्शी चाय उतारने की तैयारी हो रही है। दरअसल देश की कुछ डेयरी कंपनियां इन उत्पादों के बाजार की संभावनाएं तलाश रही हैं। आपको बता दें कि बीते 3 साल में जापान में पानी जैसी पारदर्शी चाय और पारदर्शी दूध का प्रचलन देखने को मिला है। जनगणना के लिए कागज के फॉर्म के बदले मोबाइल ऐप के जरिए जानकारी इकट्ठा करने की जमीन की तैयारी हो गई है। वहीं बताया जा रहा है कि अगले साल अप्रैल से शुरू हो रही 2021 के लिए 1.25 अरब से अधिक नागरिकों की जनगणना मोबाइल से कराने के लिए एक विकसित ऐप तैयार किया जा चुका है। देश में अब लगभग सभी राज्यों में मानसून ने दस्तक दे दी है। मानसून की गति में बढ़ोतरी को देखते हुए मौसम विभाग ने अगले 48 घंटे में कई राज्यों में भारी बारिश की संभावना जताई है। आपको बता दें कि देश के कई राज्यों में वर्तमान में भी बारिश हो रही है। शिमला के हसीन वादियों में अब पूरी की पूरी ट्रेन ही पारदर्शी चलेगी। जानकारी के मुताबिक रेलवे की 6 कोच वाली 2 विस्टाडोम ट्रैक का निर्माण हो रहा है और इसी साल सितंबर के पहले ही पूरे तरीके से पारदर्शी कोच तैयार करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
आज सोमवार को डीजल की कीमतों में 5 पैसे से लेकर 14 पैसे तक की कमी आई है, जिससे आज राजधानी दिल्ली में 1 लीटर पेट्रोल का भाव 72.96 रुपए पर स्थिर है, जबकि डीजल की कीमतों में कमी आने से आज दिल्ली में 1 लीटर डीजल 66.59 रुपए मिल रहा है। अगर आपने सिर्फ आधार के जरिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल किया है तो आयकर विभाग यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट खुद आपको पैन कार्ड आवंटित करेगा। यह जानकारी Central Board of Direct Taxes chairman द्वारा दी गई है। NCDRC ने घर खरीदारों के हित में एक बड़ा फैसला लेते हुए बिल्डर से कहा है कि वे ये सुनिश्चित करें कि घर खरीदार को प्रॉपर्टी की पोजीशन में देरी होने पर ग्राहकों द्वारा दिए गए होम लोन के बजाय का पैसा भी वापस दिया जाए। गौरतलब है कि ऐसा करने से ग्राहकों को बड़ी सहूलियत मिलेगी। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा के कुछ नेता सत्ता के घमंड में इतने चूर हो गए हैं कि वे ड्यूटी करने वाले सरकारी कर्मचारियों से भी दुर्व्यवहार करने से पीछे नहीं हट रहे हैं। साथ ही प्रियंका ने सवाल किया कि क्या इन नेताओं के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद अब कांग्रेस में रिक्त हुए अध्यक्ष पद के लिए नए चेहरे की तलाश शुरू हो गई है। इसी बीच कांग्रेस शासित राज्य मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया को कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की मांग जोरों पर है, जिसके तहत भोपाल में कांग्रेस कार्यकर्ताओं और सिंधिया समर्थकों ने कांग्रेस पार्टी के दफ्तर के बाहर ज्योतिरादित्य सिंधिया के कुछ पोस्टर्स भी लगाए हैं, जिसमें सिंधिया को राष्ट्रीय अध्यक्ष पद की कमान सौंपने की अपील की गई है। देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में मानसून पूरी तरह सक्रिय है, जिससे शहर में भारी बारिश हो रही है और जगह जगह जल जमाव हो रहा है। जल जमाव के कारण लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि मौसम विभाग की ओर से मुंबई में आज भी समुद्र में हाई टाइड की संभावना व्यक्त की गई है। कांग्रेस नेता मिलिंद देवड़ा ने रविवार को मुंबई कांग्रेस के अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया है, जिस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेसी नेता संजय निरुपम ने उनकी नीयत पर सवाल खड़े करते हुए ट्वीट कर कहा है कि इस्तीफा में त्याग की भावना अंतर्निहित होती है, यहाँ तो दूसरे क्षण नेशनल लेवल का पद मांगा जा रहा है। इसके साथ ही संजय निरुपम ने कहा कि यह इस्तीफा है या ऊपर चढ़ने की सीढ़ी। यूएई के विदेश एवं अंतर्राष्ट्रीय सहयोग मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद भारत की 3 दिन की यात्रा पर रविवार रात देर दिल्ली पहुंच गए हैं, जहां वे आज सोमवार को विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगे। हरियाणा कांग्रेस के प्रभारी गुलाम नबी आजाद ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर को बड़ा झटका देते हुए तंवर द्वारा बनाई गई हरियाणा इलेक्शन प्लानिंग और मैनेजमेंट कमेटी को भंग कर दिया है। आपको बता दें कि गुलाम नबी आजाद ने इस कमेटी के गठन को परमिशन नहीं दी है। सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में भ्रष्टाचार और गड़बड़ी की जांच अब सीबीआई और दिल्ली पुलिस के अधिकारी करेंगे। आपको बता दें कि शीर्ष अदालत के जजों द्वारा मुकदमे की मनमानी लिस्टिंग की शिकायतों पर चिंता जताने के बाद चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने यह बड़ा फैसला किया है।
बिहार में राज्य सरकार के शिक्षा विभाग ने 4 वर्षों बाद प्रदेश के सरकारी प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के नियोजन का फैसला कर लिया है। आपको बता दें कि शुक्रवार को प्राथमिक और मध्य विद्यालय के शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। उत्तराखंड के बेरोजगार युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए अब जर्मन, फ्रेंच, अमेरिकन समेत अन्य देशों की लैंग्वेज का प्रशिक्षण दिया जाएगा। बताया जा रहा है कि इसके लिए IT विभाग की ओर से ऋषिकेश और पिथौरागढ़ में ग्रोथ सेंटर स्थापित किए जाएंगे। श्री अमरनाथ की पवित्र गुफा में दर्शन करने वाले शिव भक्तों का आंकड़ा सोमवार 8 जुलाई को 1 लाख के पार होने जाने की उम्मीद जताई गई है। आपको बता दें कि रविवार को यात्रा के 7वें दिन 14,293 यात्रियों ने बाबा बर्फानी के दर्शन किए हैं। टीवी निर्माता कंपनी VU अपनी 5वीं सालगिरह का जश्न मना रही है, जिसके लिए कंपनी ने ई कॉमर्स वेबसाइट फ्लिपकार्ट पर सेल का आयोजन किया है, जिसका आज आखिरी दिन है और इस दौरान यूजर्स कई LED TVs को डिस्काउंट ऑफर्स और डील्स के साथ खरीद पाएंगे।
तो ये थी दिन भर की बड़ी खबरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है, घंटी है, उसे भी दबा दीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सकें अपडेट।